नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है JRF अड्डा चैनल पे। मैं हूं डॉक्टर प्रियंका गोदारा, आपकी educator for CSIR NET life sciences. So guys, अगर आप लोग हमारे साथ CSIR NET की कंप्लीट प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो आपके लिए कंप्लीट कोर्स अवेलेबल है ऑन JRF अड्डा ऐप, जो आप JRF अड्डा वेबसाइट पे जाकर के डाउनलोड कर सकते हैं। सो गाइज़, यहाँ पे आपको ए बी सी तीनों पार्ट जो हैं आपके पेपर के वो कम्प्लीटली कवर करवाए जाते हैं। सब्जेक्ट एक्सपर्ट्स के द्वारा आपकी क्लासेस करवाई जाती हैं। यहाँ पे डाउट सेशंस के अंदर आप अपने डाउट्स पूछ सकते हैं और इसके अलावा पीडीएफ फॉर्म में आपको सारे के सारे जो भी नोट्स हैं वो अवेलेबल हो जाएंगे। अभी के लिए ये जो कोर्स है आपको अवेलेबल होगा for a validity of twelve months at an offer price of nineteen thousand nine hundred and ninety nine rupees. So guys, अगर आप लोग अवेल करना चाहें तो JRF अड्डा की वेबसाइट पे जाएं, JRF अड्डा एप्लीकेशन डाउनलोड करें। JRF अड्डा एप्लीकेशन डाउनलोड करने के बाद में आपको यहाँ पे स्टडी ग्रुप चूज़ करना है, अपना कोर्स चूज़ करना है और यहाँ पे जो है ये वाली सारी फॉर्मेलिटीज़ कंप्लीट करके आप कोर्स को एक्सेस कर पाएंगे। सो गाइज, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है पेपर सॉल्विंग फॉर्मूला कि आपका क्या स्ट्रैटेजी रहना चाहिए जब आप एग्जाम हॉल में जाके बैठें तो आपको किस तरह से अपना पेपर सॉल्व करना है, क्योंकि अब बहुत ही कम समय हमारे पास बचा हुआ है, एग्जाम बिल्कुल आ ही गया है। सो, इस केस में आपको ऑलरेडी आपके दिमाग में एक जो है बना हुआ होना चाहिए पिक्चर कि किस तरह से आपको जो है एग्ज़ाम हॉल में जाके बैठना है और किस तरह से आपको उस एग्ज़ाम पेपर को सॉल्व करना है। सो, इसके बारे में आज हम कुछ बात करने वाले हैं। सो, uh, किस तरह की चीज़ें हैं, कितने क्वेश्चंस आपको करने चाहिए, ये सब बातें हमने काफ़ी सारी पहले वीडियोस में भी करी हैं। सो, यहाँ पे आज हम बात करेंगे एग्ज़ाम हॉल में बैठने के बाद आपका माइंडसेट क्या रहना चाहिए। सो गाइज, uh, आपका जो सबसे पहली बात तो ये है कि आपके पेपर के अंदर तीन सेक्शन हैं, ए, बी और सी। जो सी है, सी सेक्शन के अंदर सबसे ज़्यादा वेटेज आपके पूरे क्वेश्चन पेपर का है। ओके, इसके अंदर जो है ये 25 क्वेश्चंस आपको करने हैं जो कि 4 मार्क्स के हैं। सो 100 मार्क्स ये अकेला सेक्शन आपको दिलवा के जा सकता है। और इसके अंदर सबसे अच्छी बात है ऑप्शंस बहुत ज़्यादा हैं, क्योंकि 25 क्वेश्चन आपको 75 में से सिलेक्ट करने हैं। सो गाइज, सबसे पहले जो है आपको यही वाला सेक्शन, मेरे सजेशन के अकॉर्डिंग आपको सेक्शन सी सबसे पहले लेना चाहिए। और उसका रीज़न क्या है, जब आप जाके पेपर देखते हैं तो आपका माइंड बिल्कुल फ्रेश होता है, आपकी जो थिंकिंग कैपेसिटी है वो आपकी ज़्यादा होती है। ओके, सो आपका माइंड अच्छे से प्रोसेस कर पाएगा। और दूसरी बात यह है कि आपको बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगाना है, अपना टाइम बिल्कुल वेस्ट नहीं करना है। सो आपका जो टाइम है वो किस तरह बचाएंगे आप, सिर्फ 75 क्वेश्चंस है, उसमें से 25 करने हैं, तो इसके अंदर हो सकता है बहुत सारी ऐसी यूनिट्स होंगी जो आपने प्रिपेयर करी होंगी और कुछ यूनिट्स आपने छोड़ दी होंगी। सो ऑब्वियसली जो यूनिट्स आपने छोड़ दी हैं उनके क्वेश्चन की तरफ तो बिल्कुल देखना भी नहीं है। ओके, because I don't think so कि आप लोग उन क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कर पाएंगे। सो अपना टाइम वहाँ पे बिल्कुल भी वेस्ट ना करें और सिर्फ उन क्वेश्चंस के ऊपर ध्यान दें और फोकस करें जो यूनिट्स आपने पढ़ी हैं। Now CSIR के पेपर के अंदर एक पैटर्न है कि एक साथ में जनरली वो एक ही यूनिट के जो क्वेश्चंस हैं एक साथ में देते हैं। सो, उस वाली सिचुएशन के अंदर आपके लिए काफ़ी इजी रहेगा। सो गाइज यहाँ पे आपको जो यूनिट्स आपने करी हैं सिर्फ उन क्वेश्चंस को फोकस करना है और उसके अंदर भी आपको बहुत ज़्यादा टाइम टेकिंग अगर कोई क्वेश्चन लग रहा है, आपको लगता है कि आपको आता है और आप कर लोगे, बट उसको करते हुए ही अगर आप अपने पाँच दस मिनट उस एक ही क्वेश्चन में वेस्ट कर देते हैं, so that makes no sense. ठीक है, इस तरह के क्वेश्चंस को भी एक बार आप छोड़ दें और आपको सिर्फ उन क्वेश्चंस को, इजी क्वेश्चंस को जो आपको लग रहे हैं उन क्वेश्चंस को सबसे पहले अटेम्प्ट करना है। ओके, और ट्राई करना है कि फटाफट फटाफट आप सारे क्वेश्चंस को एक बार अपनी नज़र सभी क्वेश्चंस के ऊपर डाल लें और उसके बाद में जो जो क्वेश्चंस आपको इजी लग रहे हैं उनको साथ साथ में अटेम्प्ट करते जाएं। ओके, और थोड़ा काउंटिंग रखें कि कितने क्वेश्चंस ऑलमोस्ट आपने कर लिए हैं। सो, हो सकता है वो सारे क्वेश्चंस देखते हुए ही आपके बीस बाईस क्वेश्चंस वहाँ पे सॉल्व हो जाएं। ओके, सो ये आपको स्ट्रैटेजी रखनी है अपनी, टाइम बिल्कुल भी किसी एक क्वेश्चन के ऊपर ज़्यादा वेस्ट नहीं करना है। ठीक है, क्वेश्चंस टाइप्स जो इसके अंदर जनरली सेक्शन सी में पूछे जाते हैं वो स्टेटमेंट टाइप क्वेश्चंस होते हैं या तो uh, या फिर मैच द फॉलोइंग वाले क्वेश्चंस आते हैं। ओके, मैच द फॉलोइंग वाले क्वेश्चंस आते हैं। और उसके अलावा जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं जनरली वो हैं जनरली कुछ न्यूमेरिकल टाइप क्वेश्चंस आ जाते हैं या फिर कुछ ग्राफ वाले क्वेश्चंस आ जाते हैं जिनके अंदर ग्राफ दिया होता है। सो ये जो क्वेश्चंस हैं इनको आप देखते ही अगर आपको लग रहा है कि ऑप्शन समझ में आ गया कौन सा वाला है, तो उस तरह से आप फटाफट फटाफट क्वेश्चंस को जो है सॉल्व करते जाएं। ओके, सेक्शन सी में जितने आप आ, कर सकें उतने करने के बाद में आप जाएं सेक्शन बी के ऊपर। ओके, नाउ सेक्शन बी के अंदर क्योंकि बहुत लंबे स्टेटमेंट्स या लंबे लंबे क्वेश्चंस नहीं पूछे जाते हैं जनरली, ठीक है, वहाँ पे शॉर्ट क्वेश्चंस होते हैं और वहाँ पे आपको एक्यूरेट आंसर आना चाहिए। सो सेक्शन बी के अंदर आपका जो स्ट्रैटेजी है वो ये रहना चाहिए कि आपको यहाँ पे कोई तुक्के नहीं मारने हैं। ओके, या तो आपको आंसर आता है यहाँ पे या फिर नहीं आता है। सो, जिनके अंदर आप श्योर हैं सिर्फ वही क्वेश्चंस आपको यहाँ पे सबसे पहले राउंड में टिक करने हैं। ठीक है, सबसे पहले जो सेक्शन बी है उसके अंदर जिन भी क्वेश्चंस के लिए आप बिल्कुल श्योर हैं वही वाले क्वेश्चंस यहाँ पे कर दें। उसके बाद में आप जाएंगे सेक्शन ए पे। नाउ सेक्शन ए जो है बच्चों को काफ़ी डर लगता है, साइंस वाले बच्चों को, कि मैथ्स वाले जो क्वेश्चंस हैं ये हम बायोलॉजी से हैं, हम लोग कैसे करेंगे। सो गाइज अगर आपने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का थोड़ा बहुत भी प्रैक्टिस किया है तो इस वाले सेक्शन से आप छः से आठ क्वेश्चन आराम से इसके अंदर आप सॉल्व कर पाएंगे। ओके, तो सेक्शन ए के अंदर ये क्वेश्चंस को आप ज़रूर अटेम्प्ट करें, जितने आपसे हो सकें उतने क्वेश्चंस आप अटेम्प्ट करें, क्योंकि ये आपके लिए एक तरह से एड ऑन मार्क्स हैं। नाउ, uh, इन तीनों सेक्शंस में आपको कितना कितना टाइम देना है, सो मैं कहूँगी जब आपको पेपर मिलता है, मिलते ही जो आप फर्स्ट राउंड देखते हैं सभी क्वेश्चंस को, सो उसके अंदर आप इसके अंदर अराउंड 45 टू 50 मिनट्स अपने यहाँ पे दे सकते हैं। ओके, और इसके अंदर आपको सिलेक्टेड क्वेश्चन सिर्फ वो वालों पे ज़्यादा ध्यान देना है जो यूनिट्स आपने अच्छे से प्रिपेयर करी हैं। जो यूनिट्स आपने प्रिपेयर नहीं करी हैं उन यूनिट्स के क्वेश्चंस को आपको बिल्कुल भी नहीं देखना है। ओके, नाउ सेक्शन बी के अंदर आप दे सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे 50 क्वेश्चंस हैं। ओके, और जिसमें से आपको 35 क्वेश्चंस करने हैं, सो यहाँ पे आप अपना जो है करीब 30 मिनट्स का टाइम यहाँ पे आप दे सकते हैं। और सेक्शन ए जो है इसके अंदर आप अराउंड 20 मिनट्स का टाइम दे सकते हैं, उससे ज़्यादा टाइम आप ना दें। ऑल्दो क्योंकि यहाँ पे कैलकुलेशन है इसलिए मैं 20 मिनट्स आपको बता रही हूँ, बट अगर आपको कोई क्वेश्चन ऐसा लग रहा है कि जिसमें दिमाग लगाने का भी कोई मतलब नहीं है, क्योंकि उसके रिलेटेड जो भी फॉर्मूला है या जो भी इसका फंडा है वो आपको नहीं आता है, so do not waste your time over there. जो भी चीज़ें आपको लग रही हैं कि आप कर सकते हो या उसका फॉर्मूला आपको आता है, ठीक है, या फिर उसका मेथड आपको आता है कि किस तरह से इसको करना है, उन्हीं क्वेश्चंस में आप दिमाग लगाएं। सो ये तो हो गया क्वेश्चन पेपर मिलते ही आपका जो फर्स्ट राउंड है उसके अंदर आपको ये करना है। इसके बाद में आपको सेकेंड राउंड के अंदर दोबारा सेक्शन सी पे जाना है, ठीक है। यहाँ पर अब आपको देखना है कि आपने कितने क्वेश्चंस किए थे और कौन से ऐसे क्वेश्चंस हैं जो कि अब आप कर सकते हो और भी जिसके अंदर थोड़ा बहुत टाइम दे करके आप इन क्वेश्चंस को कर सकते हो, क्योंकि यहाँ पे अगर हम टोटल देखें, अगर आप एग्जैक्टली इतना ही टाइम देते हैं तो ये 50 और 50 मतलब 100 मिनट्स आपके हो गए। ओके, और आपके टोटल टाइम जो आपके पास होता है वो 180 मिनट्स का होता है। सो अराउंड एक घंटे का टाइम अब आप दोबारा से एक और राउंड इसके अंदर दे सकते हैं। सो यहाँ आप आराम से सेक्शन सी के अंदर और क्वेश्चंस देखें कि और कौन-कौन से क्वेश्चंस अभी आप कर सकते हो, ठीक है। टोटल आपको कोशिश करनी है अगर 25 क्वेश्चंस आप श्योर शॉर्ट कर देते हैं, ठीक है, तो उसके अंदर आपका सबसे बड़ा एडवांटेज रहेगा। नाउ यहाँ पे एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है, CSIR कुछ क्वेश्चंस ऐसे देते हैं जो थोड़े ट्रिकी होते हैं जिसके अंदर बच्चा फंस के रह जाता है और उसको लगता है कि नहीं ये तो मुझे आता ही है और ये तो क्वेश्चन मैं कर ही लूँगा या कर लूँगी। उसके अंदर अगर आपने 15 मिनट्स वेस्ट कर दिए तो आप ये समझिए कि वो जो टाइम है वो आप अपने और 4-5 क्वेश्चंस के अंदर यूटिलाइज कर सकते थे उनको सॉल्व करने के अंदर। सो बेटर आप अपना टाइम वहाँ पे यूटिलाइज करें। इस तरह का अगर कोई ट्रिकी क्वेश्चन लग रहा है आपको लग रहा है कि आप फंस रहे हैं तो उस क्वेश्चन को बिल्कुल उस टाइम पे छोड़ दीजिए। लास्ट मिनट के लिए अगर हो सकता है आपके पास टाइम लास्ट में और बच जाए तब आप उस क्वेश्चन को देख सकते हैं। और हो सकता है उस तरह के क्वेश्चंस के अलावा ही आप ऑलरेडी 25 क्वेश्चंस कर दें, क्योंकि आपके पास ऑप्शंस यहाँ पे काफ़ी हैं। 75 क्वेश्चंस में से आपको 25 करना है, मतलब हर तीन में से एक क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करना है। Okay, so focus for those questions जो ज़्यादा रेलेवेंट आपको लग रहे हैं, जिस जो फटाफट आप सॉल्व कर पा रहे हो और जिसके लिए आप श्योर हो कि ये बिल्कुल सही है। सो, आपको यही अपना जो है माइंडसेट रखना है। ओके, नाउ uh, ये जो सेकेंड राउंड है इसके बाद में आपको एक बार देखना है कि कितने मार्क्स का आपने ऑलमोस्ट जो क्वेश्चन पेपर है वो अटेम्प्ट कर लिया है, क्योंकि आपका जो टारगेट है वो आपको रखना है 120 प्लस मार्क्स। ओके, जेआरएफ के लिए आपको 120 प्लस का अपना टारगेट रखना है, तो उसके अकॉर्डिंग आप एक बार देख लें कि कितने मार्क्स के क्वेश्चंस आपने अटेम्प्ट कर लिए हैं, क्या वो उतने हो रहे हैं या नहीं। ओके, उसके बाद में अकॉर्डिंगली आप डिसाइड करें बाद में कि अब कितने क्वेश्चंस आपको और करने हैं। ओके, सो जनरली 120 का अगर आपका टारगेट है तो मैं ये कहूँगी कि आप इसमें कुछ थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा ऊपर ही मान के चलिए, because ऐसा नहीं है कि हंड्रेड परसेंट आपने जितने भी क्वेश्चन किए हैं वो सभी सही हो जाएंगे। कुछ क्वेश्चंस जनरली हम जो सोचते हैं वो गलत हो जाते हैं। सो उस केस में कुछ प्लस ही मान के चलिए कि कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चंस आप अटेम्प्ट करके रखिए, ताकि अगर एक दो में कहीं नेगेटिव मार्किंग कुछ हो कुछ क्वेश्चंस के अंदर तो भी हमारा जो स्कोर है वो यहाँ तक पहुँच सके। ओके, सो अकॉर्डिंगली आपको टोटल करना है कि कितने क्वेश्चंस आपने टोटल अटेम्प्ट कर लिए हैं, कितने मार्क्स के क्वेश्चंस आपने अटेम्प्ट कर लिए हैं। सो ये सारी चीज़ें आपको वहाँ पर बैठ करके देखनी है। नाउ एग्जाम हॉल में जब आप जाते हैं तो आपको बिल्कुल काम रहना है, कॉन्फिडेंट रहना है, और सबसे इम्पोर्टेंट बात, पॉजिटिविटी वाले जो कोई आपके फ्रेंड्स हैं उनसे बात करनी है, जो स्ट्रेस में रहते हैं उस तरह के लोगों से बात नहीं करनी है। Okay, because you have to be positive, you have to be focused. Okay, और एग्जाम से जस्ट पहले वो जो पेपर पलट पलट के बच्चे एग्जाम के बाहर पढ़ते रहते हैं, so do not do that. Okay, on the examination day you have to be calm, you have to be composed and you have to be very confident. Okay, so last minute वाला हसल ना करें, आराम से अपने दिमाग को बिल्कुल काम रखें, कॉन्फिडेंट रहें, अपना टाइम जो है वो मैनेजमेंट जिस तरह आप सोच के गए हैं उसी अकॉर्डिंग मैनेज करें। और अगर आप ये वाला जो टाइम है अगर आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को सॉल्व करने में लगाएंगे तो I am assuring you this कि आपका ये जो टाइम मैनेजमेंट वाला स्ट्रैटेजी है बहुत अच्छी तरह से आप इसको अच्छी तरह से आप इसको डील कर पाएंगे, टाइम मैनेजमेंट हो जाएगा वहाँ पे। So it is very important, जो मैं बार बार कहती रहती हूँ कि तीन घंटे का टाइम लेके जो पुराने क्वेश्चन पेपर्स हैं उनको ये जो पंद्रह बीस दिन आपके पास बचे हैं इस टाइम के अंदर ज़रूर सॉल्व करें, and it will really help you a lot during your examination time.
So this is all that I just wanted to tell about your paper solving formula for CSIR NET examination, and all the best to all of you guys. Okay, and if you want to do this course with us, then आपके लिए कंप्लीट कोर्स अवेलेबल है। इसके लिए आप JRFAdda की वेबसाइट पे जाकर के JRFAdda की वेब ऐप को डाउनलोड करें और आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं। Thank you.